Mother nature has been extremely kind on all of us. अगर ठंड में हमारे पास है गोंद तो गर्मियों में है Gond katira. आइए जानते हैं फ़ायदे Gond katira के। सबसे पहले इसको देखिए, ये थोड़ा सा बड़े बड़े दाने होते हैं, येलोइश कलर की होती है आ, और इसको हमको रात भर के लिए पानी में भिगोना होता है। तो जब रात में या पाँच छः घंटे पानी में भिगाओ तो ये जेल टाइप की एक कंसिस्टेंसी का बन जाता है, पानी को अब्जॉर्ब करके। अब आप चाहे इसे शरबत में डालिए या डालिए नमकीन लस्सी में, नींबू पानी में या प्लेन दूध में पीजिए, आपके लिए बहुत अच्छी है। एक इसकी एंटी ब्लोटिंग रेसिपी है, वो एंटी ब्लोट रेसिपी आप मुझसे पूछिएगा, मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं क्योंकि ये टॉक्सिन्स को बॉडी में से बाहर निकालती है और मेटाबॉलिज्म को इन्हांस करती है। बहुत हाई फाइबर कंटेंट होता है इसमें, तो ये काफ़ी समय के लिए आपको फुलर रखती है। It is an excellent immunity booster, help करती है बॉडी को फाइट करने में डिजीज़ेस को। और जैसे आजकल थोड़ा सा वायरल फैला हुआ है, this will help you a lot. बस किसी मीठी चीज़ में मत लीजिएगा इसको। इसकी anti ageing, anti inflammatory properties होती हैं, वाउंड्स को हील करती है, पिगमेंटेशंस को रिड्यूस करती है, तो स्किन के लिए भी बहुत अच्छी है। अगर किसी को यूटीआई है तो वो यूटीआई इन्फेक्शंस को भी हटाने में हेल्प करती है, डाइजेशन इंप्रूव करती है, आपको काफ़ी भूख लगेगी। Has laxative issues, laxative effects होते हैं that helps in constipation prevention. और इसे आप सर गर्मियों में ज़रूर लीजिए। अक्सर लोग मुझे पूछते हैं ये मिलेगी कहाँ, आपको अमेज़न पे मिल जाएगी या किसी भी लोकल स्टोर में। आप इसको Gond katira के नाम से सर्च करिए, काफ़ी अच्छी है। बॉडी को गर्मियों में एक मैंडेटरी चीज़ है जो घर में आपके पास होनी चाहिए। बड़े बच्चे किसी को भी आप दीजिए, ये उनको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी। आइए अगर दूसरी गोंद की बात करें तो ये छोटे-छोटे से डार्क ब्राउन टाइप के क्रिस्टल्स, ये हमको गोंद है। हम में से हर किसी ने गोंद के लड्डू ज़रूर खाए होंगे। विंटर में आपके लिए मैंडेटरी है, जैसे समर्स में Gond katira. इसको अगर आप पानी में डालोगे रात भर के लिए तो ये घुल जाएगी, it will become like gum gummy liquid. ये गोंद उनके लिए बहुत बेनिफिशियल है जिनका वीक नर्वस सिस्टम है, एंग्जाइटी है, डिप्रेशन रहता है, पाइल्स की प्रॉब्लम है या लो विटामिन डी है। Gond works wonder as a skin care agent और आप इसको यूज़ कर सकते हो गोंद के लड्डू बनाने के लिए। विंटर्स में ये बॉडी को वार्मथ देती है, बॉडी को एनर्जाइज्ड रखती है। It helps boost immunity and helpful in stamina and increases overall health. It has trace minerals, magnesium and calcium and helps with respiratory disorders. तो अब क्योंकि आपको गोंद और Gond katira के बेनिफिट्स पता हैं, तो I hope you will be using the best Gond for you this winters और this summers and reap the health benefits of the same. Thank you for watching and please subscribe to the channel if you like the information. Thank you.